हलो दोस्तो फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तो अगर आपके पास एक डेविट कार्ड या क्रेट कार्ड है और आप उसका यूज ऑनलाइन शॉपिंग वगेरा के लिए करते हैं तो देखिया आपको अपने कार्ड का टोकेनाईजेशन सिस्टम करन अगर नहीं करते हैं तो आप को यूज करना बहुत मुश्किल हो जाएगा और आपको बार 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 वो कार्ड नंबर डालना होगा तब ही जाके आप पेमिंट कर पाएंगे तो इस वीडियो में डीटेल में देखेंगे कि देखिये जैसा कि यहां पर मुझे एक मेल आया ह कर तरहां हिएकि जाकर का सब्सक्राइब RBI के तरफ से guideline है, कि आप अगर online payment करते हैं, अपने card का use करके तो उसका tokenized system कर लेने हैं, तो card जो है use नहीं कर पाएंगे आप 1 जुलाई से, मतलब use कर पाएंगे, मगर जो saved card रहेगा, वो हट जाएगा, जैसे online platform पे आप कहीं पे card अपना save करके रखेंगे, तो देखिए हम बन अगरे बाद क्या होगा, कि आपको payment section पे लिके जाए जाएगा, ठीक है, तो payment section पे ही आपको tokenized system करना है, अपने card का, तो जैसा कि देख सकते हैं, मेरे पास HDFC bank का, मेरे पास HDFC bank का, देखिए, यहापर debit card है, हम इसको tokenized system करना चाहते हैं, तो कैसे कर सकते हैं, तो कैसे कर सकत ठीक है, अब यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है, secure your card as per RBI guideline, यहाँ पर अंटिक कर देंगे, तो यहाँ पर टोकेना system नहीं बनेगा, ठीक है, तो इसको tick लगाना है, यहीं पर tick लगाया, tick लगाने के बाद continue का option है, किलिक कर देंगे, ठीक है, यहाँ पर देखेंगे कि मे यहाँ पर payment करना चाहेंगे, फिर से order वाले option पर जाएंगे, कोई भी फिर से order यहाँ पर ले लेंगे, उसके अदि इसको मान लीजे ले लेते हैं, लेने के बाद यहाँ पर फिर payment करेंगे, इसको ले लिया मैंने, उसके बाद फिर से payment करेंगे, देखेंगे कि फिर से option आ र अभी देखिए, यहां पर HDFC Bank वाला डेविट कार्ड है, ठीक है, इसको हमने क्लिक किया, अभी देख सकते हैं, हैं यहां पर RBI के तरफ से जो आ रहा था, जैसे मैं इस कार्ड को क्लिक कर रहा हूं, तो दैखिए यहां पर RIA वाला option, ठीक है, अभी हम HDFC distract कर्ण कार्ड को क्लि कर दिया है simply जो मेरा tokenize हो चुका है ठीक है